हेलो दोस्तों, शुभ संध्या। मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने channel prabhat tiwari study iq पे। एक बार सभी लोग लाइव आ जाइए। दोस्तों इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं यूपीटीईटी का महत्वपूर्ण टॉपिक है मनोविज्ञान का। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 8 से 10 नंबर दोस्तों आसानी से मिल जाएंगे। और इसी के लिए दोस्तों मैं आपके लिए डेली 20 क्वेश्चन का एमसीक्यू लाऊंगा और 1000 प्रश्नों का सेट दोस्तों आपकी परीक्षा से पहले करा दूंगा। तो मेरे साथ दोस्तों क्वेश्चन करते कर चलिए, मैं डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा, आप लोगों का एमसीक्यू के माध्यम से पढ़ाऊंगा। और रिक्वेस्ट है कि चैनल पर जुड़ जाइए दोस्तों, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं और वही क्वेश्चन लिए हैं जो बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं में जो आपके टेट और सुपर टेट में पूछे जा रहे हैं, चाहे आपका एमपी टेट हो या यूपी टेट हो। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही सिलेक्टेड है। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। दोस्तों प्लीज़ यार अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा आपके सामने है, गर्भ में स-, अ, संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है। तो क्वेश्चन नंबर पहले का आपको आंसर बताना है। आप लोगों को मैं 2 सेकंड का टाइम दे रहा हूं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपने आंसर मेंशन करिए। गर्भ में संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा माँ के पोषण से। दोस्तों माँ के टीवी देखने से कुछ नहीं, अ, संतान के, अ, पोषण प्रभाव पड़ता, ना ही आसपास के माहौल से कोई प्रभाव पड़ता है। अगर, अ, संतान का प्रभाव पड़ता है तो माँ के पोषण से दोस्तों गर्भ में प्रभाव पड़ता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, माँ के पोषण से। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 के लिए। आप लोग कमेंट सेक्शन बताते चलिएगा आप लोगों को ने कितने मार्क्स किए हैं। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर बताइए। चलिए मैं इसका आंसर बताता हूं। मन तथा शरीर का विकास दोस्तों आपका मनोभौतिक एकता कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 2 से 5 वर्ष की आयु क्या कहलाती है? तो आपको 4 ऑप्शन दिख रहे हैं। 2 से 5 वर्ष की आयु को आपको बताना है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, उत्तरावस्था, किशोरावस्था। चलिए दोस्तों मैं इसका सही आंसर आपको बताता हूं। 2 से 5 वर्ष की आयु आपकी कहलाती है शैशवावस्था। और शैशवावस्था किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है? ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है शैशवावस्था। चलिए अगले क्वेश्चन पे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर से आप लोग यहाँ पर घबराइएगा नहीं, यहाँ पर मिस प्रिंटिंग हुई, प्रश्न संख्या 81 नहीं है। गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है, तो आपको बताना है जो गर्भ होता है उसमें सबसे पहले पैर का निर्माण होता है, सिर का निर्माण होता है, धड़ का निर्माण होता है, या फिर सभी का। मुझे पता है कि आप लोग सभी ठोक के आओगे, लेकिन यहाँ पर पूछा है सर्वप्रथम निर्माण। तो दोस्तों गर्भावस्था में सबसे प्रथम निर्माण जो होता है मानव का, वो होता है मानव के सिर का। तो किस ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा, आप लोग कमेंट सेक्शन बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। चलिए मैं इसका सही आंसर बताता हूं। इसका सही आंसर हो जाएगा शैशवावस्था। और शैशवावस्था किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है।
चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। चलिए, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए दोस्तों, जैसे जैसे मनुष्य बढ़ता है उसकी हड्डियों की संख्या निरंतर कम हो जाती है और एक वयस्क इस मानव शरीर मानव शरीर में आप सभी को पता है 206 से 207 हड्डियाँ होती हैं। तो बच्चों में कितनी हड्डियाँ होती हैं दोस्तों? वैसे तो दोस्तों 270 प्लस होती हैं। अगर आपको ऑप्शन में 300 भी दिख जाए तो आप 300 ही लगा के आना, ठीक है। 320 और 270 दिखे, क्योंकि 300 प्लस हड्डियां होती हैं, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। 300 प्लस हड्डियां होती हैं। चलिए, बीजावस्था कहा गया है, तो आपको बताना है बीजावस्था किसे कहते हैं। तो दोस्तों बीजावस्था वो कहलाता है जीरो से दो सप्ताह का जो अवस्था होता है वो आपका बीजावस्था कहलाता है। और किस ऑप्शन में आपको देखने को मिल रहा है, जीरो से दो सप्ताह के बीच का आपका अवस्था होता है बीजावस्था होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है, बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग दोस्तों इसको तो आसानी से याद कर सकते हैं। देखो दोस्तों, इन क्वेश्चन को आसानी से याद करने की ये है कि जब भी आप यहाँ पर मनोविज्ञान पढ़ो तो इसमें एक बात को ध्यान देना, सबसे पहले अपने ऊपर लेना ले लेना कोई चीज़, आप उस समय क्या सोचते हैं, आप अपने ऊपर लेंगे दोस्तों तो चीज़ें बहुत ही आसान हो जाएंगी। इस तरीके से पढ़ेंगे तो बहुत ही आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। यहाँ पर दिया है बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है, तो यहाँ पर छः माह दिया है, नौ माह दिया है, तो आपको बताना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीन नहीं दिया दोस्तों, यहाँ पर मिसप्रिंटिंग हुई है, यहाँ पर दोस्तों तीन माह में, ठीक है, इस बात को ध्यान देना, यहाँ पर वो ऑप्शन ही नहीं है। तीन माह में दोस्तों बच्चा अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन माह। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालक जमीन पर से अप, अपने पसंद की वस्तु उठा लेता है, आपके अनुसार उस बालक की आयु क्या होगी? तो दोस्तों ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। जब बालक जमीन पर से अपनी मनपसंद वस्तु उठा लेता है तो उसकी आयु की यहाँ पर पूछा है, तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा आठ से नौ माह, ठीक है, आठ से नौ माह हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है आठ से नौ माह, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन करते हैं, बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तो दोस्तों इसका आपको सही आंसर बताना है। जो बालक होते हैं उसके जन्म के समय उनके मस्तिष्क का भार पूछे तो ये 350 ग्राम होता है, ठीक है। और वयस्क मनुष्य के पूछे तो 1350 ग्राम होता है वयस्क मनुष्य का, ठीक है, 1400 ग्राम कहीं कहीं दिया रहता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सीखने का आदर्श काल माना गया है, तो दोस्तों सीखने का जो आदर्श काल माना जाता है वो आपका शैशवावस्था दिखता है, और शैशवावस्था किस ऑप्शन में आपको देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है आपका शैशवावस्था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कल्पना जगत में विचरण होता है, तो कल्पना जगत में विचरण की बात करें तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा शैशवावस्था व किशोरावस्था। अगर दोस्तों ऑप्शन में शैशवावस्था ना दिया होता तो सबसे सटीक होता है दोस्तों आपका किशोरावस्था, ध्यान देना। तो इसमें दोस्तों दोनों दिया है तो हो जाएगा शैशवावस्था व किशोरावस्था।
अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, एक बालक पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है, उसकी माँ के द्वारा उसके पड़ोसी के यहाँ बिस्तर पर सुलाते ही वह रोना रोना प्रारंभ कर देता है। आपके अनुसार बालक की आयु क्या होगी? इस क्वेश्चन को दोस्तों ऐसे समझिए, मान चलिए आपकी बालक अवस्था है, जब आपकी माता जी कहीं पर किसी के घर पर गई हुई हैं और मान के चलिए आप उनकी गोद में सो गए और आपकी माता ने क्या किया, आपके पड़ोसी के घर पर आपको सुला दिया। आप ये जान गए कि हम पड़ोसी के घर पर सो रहे हैं, आप तुरंत रोना प्रारंभ कर दिए। तो ये बताइए कि आपकी उस समय अवस्था क्या होगी? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा दस माह। देख लीजिए दोस्तों बच्चे दस माह में कितने जानकार होते हैं, पड़ोसी का घर आसानी से पहचान लेते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दस माह। दोस्तों माइंड मत करिए दोस्तों, थोड़ा सा फनी मूवमेंट था इसलिए मैंने आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन है, बालक मुख्य रंगों की पहचान कर लेता। अब दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बालक जो है मुख्य रंगों की पहचान कब करता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष में, और ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है दोस्तों पाँच वर्ष में। ये दोस्तों क्वेश्चन थे, उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए दोस्तों आपने कितने क्वेश्चन किए कमेंट सेक्शन बताना, और एक हज़ार प्रश्नों की मैं सीरीज ला रहा हूँ। अभी दोस्तों ये थोड़ा सा डेमो था, यहाँ पर देखते हैं आप लोगों का कितना प्यार और सपोर्ट मिलता है। उसके बाद दोस्तों मैं प्रॉपर तरीके से आप लोगों के लिए दोस्तों वीडियो लाऊंगा, बस आप लोग प्यार और सपोर्ट बना के रखिएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग प्यार और सपोर्ट बना के रखेंगे तो इससे क्या होगा, थोड़ा सा हमें मोटिवेशन मिलेगा, और जाहिर सी बात है जब किसी को मोटिवेशन मिलता है तो उसके अंदर थोड़ी सी एनर्जी और ऊर्जा आ जाती है कि आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करे। आप सभी को पता है कि आपकी यूपी टेट की दोस्तों जो परीक्षा है 28 नवंबर को है, और उसके मद्देनजर रखते हुए दोस्तों मैं वही क्वेश्चन ला रहा हूँ जो आप लोगों के लिए कह सकते हैं ना गांगर में सागर भरने का काम कर रहा है। तो ये क्वेश्चन वो है दोस्तों जो आपको अंतिम समाव, अंतिम समय में यह कह सकते हैं अंतिम पड़ाव में दोस्तों ये ब्रह्मास्त्र है, इसका प्रयोग करिए दोस्तों, आपका कल्याण हो जाएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक।